आज मैं आपके साथ breakfast की एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी शेयर करूँगी, जिसे हम सिर्फ दो चम्मच घी या फिर तेल में बनाकर तैयार कर सकते हैं। साथ ही अगर आप किसी भी तरह की डाइट फॉलो कर रहे हैं तब भी आप इसे बना सकते हैं और अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। बनाने में एकदम ही आसान है, बिल्कुल झटपट वाली रेसिपी है, सिर्फ पाँच से दस मिनट में बनके तैयार हो जाती है। आप जिसे भी इसे बनाकर खिलाएंगे सभी आपकी खूब तारीफ़ करेंगे। तो आप इसे breakfast में भी बना सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं और अपनी डेली डाइट में भी इसे शामिल कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे इसे बनाने के लिए हमें चाहिए स्वीट कॉर्न। तो यहाँ पे कप से नाप के मैंने पूरे एक कप भर के स्वीट कॉर्न का यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैं फ्रोज़न वाले स्वीट कॉर्न का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे फ्रेश भुट्टा भी ले सकते हैं और उसे थोड़ा सा पकाने के बाद ना उसमें से भी दाने निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पूरा एक कप भर के हैं। उसके बाद यहाँ पे हमें इन्हें करना है चॉप। वैसे आप चाहें तो इसे ना दरदरा पीस के तैयार भी कर सकते हैं, मतलब ग्राइंडिंग जार में आप डाल के ना पल्स मोड पे भी इसे थोड़ा सा दरदरा कर सकते हैं। तो इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट हमें नहीं बनाना है, इसीलिए मैंने इसमें मतलब चॉपर में इसे डाल दिया है। साथ में ही इसमें कुछ सब्जियां भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा प्याज लिया है और बिल्कुल थोड़ी सी शिमला मिर्च ली है। तो वैसे ना आप सब्जियां इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई सी भी डाल सकते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पे हमें कॉर्न की मात्रा ज़्यादा लेनी है और सब्जियों की मात्रा थोड़ी सी कम लेनी है, जिससे कि कॉर्न का फ्लेवर जो है रेसिपी में एकदम बढ़िया से आए। तो देखिए यहाँ पे तीनों चीज़ों को मैंने बढ़िया से चॉप कर लिया है। अब इसके बाद इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। वैसे आप चाहें तो यहाँ पे पत्ता गोभी भी ऐड कर सकते हैं और थोड़ी सी गाजर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सारी चीज़ों को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और अगर आपको इसमें से कोई सब्ज़ी नहीं पसंद है तो आप उसे पूरी तरह से स्किप भी कर सकते हैं। जैसे कि बहुत से लोग प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप उसे पूरी तरह से स्किप कर दीजिए, बिना उसके भी नाश्ता बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगा। अब यहाँ पे इसमें ऐड करेंगे हम दो चम्मच भर के बेसन। बेसन से बहुत ही अच्छी बाइंडिंग आएगी, साथ में टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे दो चम्मच भर के चावल का आटा। इसे डालने से हमारा नाश्ता बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनेगा, तो आप इसे ज़रूर ऐड करिएगा। साथ में ही यहाँ पे थोड़ा सा अदरक लिया है और इसे मैंने ग्रेट कर दिया है। आप चाहें तो बिल्कुल फाइन चॉप करके इसमें डाल सकते हैं। और साथ में ही डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया और साथ में ही डालेंगे दो चम्मच भर के ब्रेड क्रम्स। तो यहाँ पे ना ब्रेड क्रम्स डालना ज़रूरी नहीं है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बिना उसके भी बहुत ही बढ़िया नाश्ता बन के तैयार होगा। अब साथ में ही कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और साथ में ही आधा चम्मच भर के गरम मसाला ऐड करेंगे। और साथ में ही एक चम्मच डाला है भुने हुए जीरे का पाउडर। वैसे आप चाहें तो यहाँ पे ना चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने उसे स्किप कर दिया है।
अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक उबला हुआ आलू और उसे भी हम इसी में ग्रेट कर देंगे। तो अगर आप किसी भी तरह की डाइट फॉलो कर रहे हैं तब आप आलू को भी यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। अब देखिए सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। वैसे आप लोग ना इस नाश्ते में काफ़ी सारे वेरिएशन कर सकते हैं। जैसे अगर बच्चों के लिए आप बना रहे हैं तो आप इसमें ना मोज़रेला चीज़ या फिर प्रोसेस चीज़ भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। उसकी वजह से नाश्ता बहुत ही बढ़िया चीज़ी बन के तैयार होगा, क्योंकि बच्चों को ना इस तरह के नाश्ते काफ़ी पसंद आते हैं, तो आप इस तरह भी इसे ट्राई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और अब ये बहुत बढ़िया से बाइंड हो रहा है। तो बस इसकी अब छोटी छोटी बॉल बना के हमें तैयार कर लेना है। और अगर मिक्स आपके हाथों पे चिपके तो आप हाथों पे थोड़ा सा घी या फिर तेल लगा लें और उसके बाद थोड़ा सा पोर्शन लें, हाथों पे रखें और घुमाते हुए इसकी एक छोटी सी बॉल बना के तैयार कर लें। तो यहाँ पे देखिए सारे नाश्ते को मैंने इसी तरह बना लिया है। अब चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे सेकने के लिए गैस पे रखेंगे हम अपे पैन और उसे थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और जैसे ही ये गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा देसी घी। वैसे आप चाहें तो आप कोई भी cooking ऑयल यूज़ कर सकते हैं या फिर इसमें बटर भी ऐड कर सकते हैं। और जैसे ही ये गर्म हो जाएगा ना तो एक एक नाश्ते को उठाएँगे और इसमें बढ़िया से अरेंज करते जाएँगे। और उसके बाद गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू लो कर देंगे, जिससे कि अच्छे से दोनों साइड से बढ़िया से क्रिस्प हो जाए, अच्छा सा इस पर कलर आ जाए और ये अंदर तक बढ़िया से कुक हो जाए। क्योंकि इसमें हमने बेसन वगैरह ऐड किया है ना, तो अंदर तक पकना इसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जब तक हमारा नाश्ता बन के तैयार होगा, इधर बना लेते हैं बढ़िया सी चटपटी सी चटनी। तो चटनी मैंने वही बनाई है सिंपली जो सभी के घर में बन के तैयार होती है, हरे धनिया की एकदम तीखी चटपटी वाली चटनी। तो यहाँ पे इसे बनाने के लिए हरा धनिया लेंगे, साथ में ही अदरक, हरी मिर्च और उसके बाद यहाँ पे दो चम्मच भर के मैंने दही डाला है, थोड़े से भुने हुए चने डाले हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा पानी डाल के बढ़िया से इसे पीस के तैयार कर लेंगे और बढ़िया सी चटपटी सी चटनी बन के रेडी है। और इधर आप देख सकते हैं इन पे बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। उसके बाद हम इन्हें पलट देंगे और इसी साइड ना मतलब ऊपर की साइड थोड़ा सा घी इस पर और ऐड कर देंगे। तो दोस्तों आप सभी से यहाँ पे एक बात कहना चाहती हूँ, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं, मेरी रेसिपीज़ आप कभी घर पर ट्राई करते हैं और वो अच्छी बनती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। और अगर आप मुझे सपोर्ट नहीं करेंगे तो मैं कभी भी आगे नहीं बढ़ पाऊँगी। इसीलिए आप सभी लोगों से मैं दोबारा से रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और देखिए यहाँ पे इस पर बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे और फटाफट से कर लेते हैं प्लेटिंग।
तो यहाँ पे मैंने इसे सर्व किया है हरे धनिए की चटनी के साथ, साथ में ही थोड़ी सी केचप भी रख ली है, क्योंकि कभी कभार क्या होता है, बच्चे होते हैं ना, उन्हें इस तरह की चीज़ें केचप के साथ ज़्यादा अच्छी लगती हैं। तो अगर आप बड़ों के लिए सर्व कर रहे हैं तो चटनी रख सकते हैं और बच्चे हैं तो केचप रख सकते हैं। वैसे मुझे तो इस तरह की चीज़ें हमेशा एकदम तीखी चटपटी चटनी के साथ ही पसंद आती हैं। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट अलग से लगा ली है मेरे लिए, जिस पे सिर्फ डालूंगी मैं हरे धनिए की तीखी सी चटनी। और देखिए यहाँ पे ये प्लेट भी लग के तैयार है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे ना आपको इसे तोड़ के भी मैं दिखा देती हूँ, अंदर से बहुत बढ़िया से ये अंदर तक सिक गया है और बिल्कुल दो चम्मच घी में ये बन के तैयार हो गया है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.